ये है महिषासुर और हम नौ देवियां बैठी है और मैं बनी हूँ माँ काली चंडी। इसका वध मैं ही करूंगी। महिलाओं के पेंशन का गया, आंगनबाड़ी वाले की पेंशन का गया। महिलाओं के लिए काम करे तो सिर्फ मोदी जी ने करे है, मोदी जी को कोई नहीं रोक सकता। और केजरीवाल तू तो गए हो।
भ्रष्ट केजरीवाल का इस्तीफा लेकर रहेंगे, चाहे दिल्ली पुलिस कितने ही बैरिकेड लगाए, हम उन सबको तोड़ करके आगे जाएंगे।
केजरीवाल की नैतिकता गई कहाँ? जो बातें इन्होंने बोली उसके ठीक उल्टा किया, नैतिकता को तार तार कर दिया। आज क्या उदाहरण देंगे? दिल्ली का मुख्यमंत्री जेल से सरकार चलाएगा? जेल से गैंग चलते हैं, गैंग।
जो भ्रष्टाचारी दिल्ली का मुख्यमंत्री है उसे सीट पर रहने का कोई अधिकार नहीं है।
शायद राजनीति के इतिहास में इतना धूर्त और झूठा व्यक्ति, थूक कर चाटने वाला व्यक्ति आज तक हमने राजनीति में न पढ़ा न सुना।
आतिशी भी अंदर जाएगी। दिल्ली के अंदर किसी भी कॉलोनी में चले जाए, ना तो पानी साफ आ रहा है, गंदा पानी पी रहे हैं, नालियों में मच्छर पैदा हो रहे हैं, सड़कें सारी टूटी हुई हैं। ये पार्टी देखना आने वाले समय में बिल्कुल समाप्त हो जाएगी दिल्ली के अंदर।
दो लेयर की और बैरिकेडिंग है और पुलिस ने वाटर कैनन का आगे। मैम ये सब क्या हो रहा है? ये केजरीवाल का आप पोस्टर रखी हो, आगे जूते चप्पल है, ग्लास है, ये क्या चल रहा है? आप
आपको नहीं पता क्या चल रहा है? दारूबाज है, सबसे बड़ा घोटाला दारू में निकला। इसने 600 करोड़ दारू माफिया के संग समझौता करा, उन्होंने 600 करोड़ कमाया और 338 करोड़ इसको दिया। केजरीवाल जी साहब क्यों नहीं दे रहे? और इस्तीफा मांग रहे तो इस्तीफा नहीं दे रहे। हम ये चप्पल जब कहते हैं ना अच्छे काम करते हैं तो फूल चढ़ाते हैं, मगर इसने काम ही ऐसे करे, सारी नारी शक्तियों ने चप्पलें चढ़ा दी। चप्पल
नौ देवियां यहाँ मुझे दिख रही है, तो नवरात्रि में आप लोग यहाँ केजरीवाल ये क्या है?
ये है महिषासुर और हम नौ देवियां बैठी है और मैं बनी हूँ माँ काली चंडी, चंडी का रूप, क्योंकि महिषासुर का वध माँ काली ने करा था। जब राक्षसों ने अंत वो कर दिया था, ऋषियों को सताना शुरू कर दिया था, वहां के परिवार को, लोगों को सताना शुरू कर दिया, तो माँ काली ने महिषासुर का वध करा था माँ काली बन के। देखो मैं बनी हूँ ना माँ काली, काले वस्त्र बन के आई चंडी का रूप, इसका वध मैं ही करूंगी। बाकी सारी मेरी नौ देवियां बैठी है, शैली पुत्री और ये शीतला माता, ब्रह्मचारिणी और माँ दुर्गा, माँ ये झंडे वाली, ये सारी नौ देवी आए। और केजरीवाल जी आपको इस्तीफा देना होगा। नानी तेरी मोरनी को मोर ले गए, बाकी जो बचा था केजरीवाल खा गए। अच्छी नानी प्यारी नानी तू कंजूसी छोड़ दे, जल्दी से एक चप्पल दे दे, तेरा इसका मुंह तोड़ दूं।
महिलाओं के लिए बहुत काम किया है दिल्ली में, कह रहे महिलाओं को बहुत हमने काम कर दिया है।
कुछ नहीं क्या महिलाओं के लिए शराब के ठेके खोले हैं, महिलाओं के पेंशन का गया, आंगनबाड़ी वाले की पेंशन का गया, क्या कहा? महिलाओं के लिए काम करे तो सिर्फ मोदी जी ने करे है, मोदी जी को कोई नहीं रोक सकता। और केजरीवाल तू तो गए हो।
तो आप देख सकते हैं यहाँ दिल्ली में जो है अरविंद केजरीवाल के इस्तीफे की मांग को लेकर भाजपा का जो विरोध प्रदर्शन है अब उग्र हो गया है।
केजरीवाल जाएगा।
जो भाजपा के कार्यकर्ता है वो बैरिकेड की तरफ आगे बढ़ चले हैं। दिल्ली पुलिस ने तीन लेयर की बैरिकेडिंग कर रखी है। आगे वाटर कैनन का भी इस्तेमाल दिल्ली पुलिस जरूरत पड़ने पे करेगी। पर्याप्त मात्रा में रैपिड एक्शन फोर्स भी आपको आगे दिखाई देगा। तो फिलहाल आप यहाँ देखिए आम आदमी पार्टी के दफ्तर के ठीक करीब किस तरीके से जो भाजपा के कार्यकर्ता है वो बैरिकेड को तोड़कर आगे की तरफ कुछ कार्यकर्ता निकल चुके हैं, कुछ निकलने की कोशिश कर रहे हैं और इन्होंने अब बैरिकेड को तोड़ दिया है। लेकिन आगे दो लेयर की बैरिकेडिंग और दिल्ली पुलिस ने कर रखी है। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से लोग जो है बैरिकेड को तोड़ते हुए आगे निकल चुके हैं। दो लेयर की और बैरिकेडिंग है और पुलिस ने वाटर कैनन का आगे व्यवस्था कर रखी है। तो कहीं ना कहीं जरूरत पड़ने पे पुलिस इनके ऊपर आगे कार्रवाई भी करेगी और डिटेन करना भी दिल्ली पुलिस जो है शुरू करेगी। आप दफ्तर के ठीक सामने ये बीजेपी के कार्यकर्ता पहुंच चुके हैं। आप यहाँ देख सकते हैं चारों तरफ देखिए भाजपा के जितने भी कार्यकर्ता है वो आगे की तरफ बढ़ चुके हैं और आम आदमी पार्टी का ठीक सामने दफ्तर है और उस ओर जो है ये लोग अब जा रहे हैं। इनका कहना है आप दफ्तर के ठीक सामने हम ये प्रोटेस्ट करेंगे और अरविंद केजरीवाल का इस्तीफा हम लेकर रहेंगे। सर कहाँ जा रहे हैं आप?
बिल्कुल लेकर रहेंगे। हम केजरीवाल का इस्तीफा लेने जा रहे हैं उसके कार्यालय।
इधर
भ्रष्ट केजरीवाल का इस्तीफा लेकर रहेंगे, चाहे दिल्ली पुलिस कितने ही बैरिकेड लगाए, हम उन सबको तोड़ करके आगे जाएंगे। अब भ्रष्ट केजरीवाल से इस्तीफा लेकर रहेंगे, बिल्कुल तोड़ देंगे आज इस्तीफा।
बैरिकेड तोड़ देंगे आगे, इस्तीफा लेकर रहेंगे केजरीवाल।
इस्तीफा उसको नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दे देना चाहिए। हम क्या लेंगे, उसको खुद दे देना चाहिए, शर्म होनी चाहिए उसको।
कल जिस तरीके से दिल्ली हाईकोर्ट का फैसला आता है, ईडी की कार्रवाई को वैध बताते हैं, उसके बाद जो है अब हम देख रहे हैं बीजेपी का यहाँ पे विरोध प्रदर्शन हो रहा है। ये विरोध प्रदर्शन क्यों हो रहा है सर?
मैं आपको स्पष्ट कर दूं, अरविंद केजरीवाल अपना आपको कट्टर ईमानदार बताता था और ये कहता था कि भारतीय जनता पार्टी ईबीआई और सीबीआई और ईडी का दुरुपयोग कर रही है। आज न्यायिक कोर्ट ने भी उसे घोषित करार दे दिया है, उसकी जमानत खारिज कर दी है। हमारे भारतीय जनता पार्टी के हर कार्यकर्ता को ये मांग है, जो भ्रष्टाचारी दिल्ली का मुख्यमंत्री है उसे सीट पर रहने का कोई अधिकार नहीं है। आज उसी की इस्तीफे की मांग को लेकर हर भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता रोड पर उतरा हुआ है।
जिस तरीके से हाईकोर्ट का टिप्पणी आता है, लेकिन अरविंद केजरीवाल है जो इस्तीफा देने का कहीं ना कहीं वो मन नहीं बना रहे हैं, अभी भी उनको नहीं लगता है कि इस्तीफा देना चाहिए। आखिर कुर्सी से ये कैसा प्रेम?
ऐसा तो कुर्सी से उनको लगाव है, चाहते हैं कि हम जेल में रह करके हम इसे अपना जो है सरकार चलाएं, लेकिन संविधान के अंदर में ऐसा है नहीं कानून। उनको इस्तीफा देना पड़ेगा और केजरीवाल को मजबूरन इस्तीफा देना पड़ेगा। वो मुजरिम है, मुजरिम दे देंगे। सुप्रीम कोर्ट ने भी यह कह दिया है कि इनको जेल में रहना पड़ेगा और कानून इनके अंदर में जो है जो कुछ है यह बिल्कुल ये गलत है और इनको जो है जमानत नहीं मिल सकती है। एक साल तक के लिए इनको जमानत नहीं मिलेगी।
लेकिन अरविंद केजरीवाल जी और उनके समर्थक दावा करते हैं कि दिल्ली की जनता हमारे साथ है, हमने बहुत काम किया है दिल्ली के लिए, लिहाजा इस लोकसभा चुनाव में सात की सातों सीट हमारा गठबंधन जीत रहा है।
हमारी जो है सातों सातों लोकसभा की सीटें जो है बीजेपी के पक्ष में आएगी और प्रचंड बहुमत से जो है हमारी जो है सातों सीटें जीतेंगे हमारे कैंडिडेट। इस बार जो है 400 पार जो है, जो मोदी जी का सपना है 400 पार, तो 400 पार और तीसरी बार जो है हमारे भारत के प्रधानमंत्री जो है तीसरी बार जो है प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं। यह जो है सभी लोगों ने ठान लिया है, देश की जनता ने भी ठान लिया है। केजरीवाल जो है झूठा है और जो है झूठा ही रहेगा।
क्या लग रहा है सर, अब बीजेपी जो है इस तरीके से अगर प्रदर्शन करती है तो अरविंद केजरीवाल अपना इस्तीफा देने पे मजबूर हो जाएंगे क्या?
मुझे ये लगता है कि जिस जो पार्टी नैतिकता और ईमानदारी के नाम पर आई थी, यदि किसी के ऊपर कोई आरोप है, कोई अपराधी है, यदि वो चुनाव लड़ नहीं सकता तो एक अपराधी जो जेल में बंद है वो कुर्सी पर कैसे रह सकता है? कहाँ गई नैतिकता? केजरीवाल की नैतिकता गई कहाँ? जो बातें इन्होंने बोली उसके ठीक उल्टा किया, नैतिकता को तार तार कर दिया। आज क्या उदाहरण देंगे? दिल्ली का मुख्यमंत्री जेल से सरकार चलाएगा? जेल से गैंग चलते हैं, गैंग, सरकारें नहीं चलती हैं।
इनके जितने भी मंत्री है धीरे धीरे करके हर कोई जेल पहुंच रहा है, आधा से ज्यादा जो इनके नेता है, मंत्री है, उस पर मुकदमे चल रहे हैं। तो आखिर जो पार्टी भ्रष्टाचार मिटाने को लेकर आती है, जन्म लेती है, वो पार्टी खुद भ्रष्टाचार में कैसे लिप्त हो जाती है?
इनका शुरू से ही मकसद एक ही था। ये कहते थे कि मुझे नौकरी छोड़कर, अच्छी खासी नौकरी है, ये छोड़कर समाज को सुधारने, देश को बदलने आए हैं, राजनीति बदलने आए हैं, साफ राजनीति करने आए हैं। इनको पहले से मालूम था कि धन कैसे कमाना है, औरों पर भी आरोप लगे, उन्होंने इस्तीफा देकर जेल गए हैं। इनकी नैतिकता गई कहाँ?
केजरीवाल की नैतिकता कहाँ गई, क्यों नहीं इस्तीफा दिया?
इस्तीफा इसलिए नहीं दे रहे, ये सरकार चलाने के लिए बार बार इनके मंत्री बोलती है, आतिशी जी बोलती हैं कि हमारे देशभक्त केजरीवाल को जेल में डाल दिया, जेल से हम सरकार चलाएंगे। देशभक्ति नहीं कहते इसको, रुपया भक्ति कही जाती है। ये जो कह रहे हैं कि देशभक्त देशभक्त, ये देशभक्त नहीं, ये रुपया भक्ति कही जाती है। रुपया भक्ति कर रहे हैं केजरीवाल और उनके मंत्री। अगर इनके मंत्री इतने ही साफ है तो इस्तीफा क्यों नहीं दे रहे? अभी कुछ दिन पहले इन्होंने बोला था इस्तीफा मैं जूते की नोक पे रखता हूँ, तो क्यों नहीं इस्तीफा दे दे रहे? आज तो हम बोल रहे हैं इस्तीफा दे दे, और कल हाई कोर्ट ने स्पष्ट कर दिया कि इनका हर कदम कदम पे, कदम कदम पे इनका हर जगह भ्रष्टाचार में भागीदारी है। तो अब तो साफ हो गया।
दिल्ली हाई कोर्ट ने जमानत अर्जी जो है खारिज कर दी केजरीवाल का, कैसे देख रहे हैं इसमें?
स्पष्ट है कि वो भ्रष्ट है और कहते थे कि भैया हम हम सबसे ईमानदार हैं, कट्टर ईमानदार हैं। उन्होंने कर्म नहीं किए, कांड किए हैं, ठीक है ना। और कांडों का ही परिणाम है कि आज वो जेल में है और बहुत लंबा जाएंगे। और कितनी वो अर्जियां लगा ले, कितनी फर्जियां लगा ले, फर्जीवाल है वो फर्जीवाल रहेगा। और झूठ इतना कि शायद राजनीति के इतिहास में इतना धूर्त और झूठा व्यक्ति, थूक कर चाटने वाला व्यक्ति आज तक हमने राजनीति में न पढ़ा ना सुना, और शायद भविष्य में ऐसा व्यक्ति ना हो, ऐसी जो है कामना लोग कर रहे हैं कि केजरीवाल ने कोई सा भी हर बात को, जो अपनी बात कही, अपने सिद्धांत अपने आप ही तोड़े। आज भ्रष्टता का उच्च शिखर पे कोई है तो वो केजरीवाल है। और केजरीवाल जी खुद कहते थे, भाई साहब कह रहे थे कि मैं जो है इस्तीफे को जूते की नोक पे रखता हूँ, देखा ही नहीं रहे हैं। डर है क्योंकि पुनः आएंगे नहीं, है ना। अभी तो मामले खुलने शुरू हुए हैं। एक वो गाना है ना, अभी तो पार्टी शुरू हुई है, अभी तो जांच शुरू हुई है, आगे आगे देखिए होता है क्या।
आगे आगे देखिए होता है क्या, क्या आगे केजरीवाल के और कुछ नेता मंत्री फंसने वाले?
अभी तो लाइन लगी है, अभी तो देखना आतिशी भी अंदर जाएगी और नेता भी अंदर जाएंगे ऐसे भ्रष्टाचार के आरोप में। ये पार्टी देखना आने वाले समय में बिल्कुल समाप्त हो जाएगी दिल्ली के अंदर।
दावा करती है बहुत दिल्ली में काम कर दिया है केजरीवाल ने, दिल्ली की जनता हमसे जुड़ी हुई है, इसलिए हमारा, हम जेल में, हमारा आत्मा दिल्ली में घूम रहा है।
आप दिल्ली के अंदर किसी भी कोने के अंदर चले जाएं, अपने वहाँ रिकॉर्डिंग करें जाके, दिल्ली के अंदर किसी भी कॉलोनी में चले जाएं, ना तो पानी साफ आ रहा है, गंदा पानी पी रहे हैं, नालियों में मच्छर पैदा हो रहे हैं, सड़कें सारी टूटी हुई हैं। वीआईपी इलाके में जाइए, द्वारका में जाइए, जनकपुरी में जाइए, कहीं भी जाइए, सारी सड़कें टूटी हुई हैं। कौन सा इसने काम करा दिल्ली के अंदर आज तक? इसने कहा था कि शीला दीक्षित को मैं जेल में भेजूंगा, लेकिन इसने शीला दीक्षित को जेल में नहीं भेजा और खुद भ्रष्टाचार के उस आरोप में अंदर गया है। ये देखना आने वाले समय में ये दिल्ली के अंदर पार्टी समाप्त हो जाएगी।